Good morning to all of you friends. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय प्रयागराज के जो बैक पेपर जिनका लगा था रिजल्ट में, उनके लिए जो है 2023-24 के लिए जो है बैक फॉर्म ऑनलाइन करने की जो है लिंक वो एक्टिवेट कर दी गई है। ठीक है, तो आप लोग कैसे करना है ऑनलाइन, किन बच्चों को करना है और किस ईयर के बच्चों को करना है, थोड़ा सा आप लोग ध्यान से समझ लीजिए बातों को, क्योंकि यहाँ पर कुछ एग्जामिनेशन आपको पता है Annual हो रहे हैं और कुछ एग्जामिनेशन सेमेस्टर वाइज हो रहे हैं, तो प्लीज़ ध्यान से समझिएगा बातों को। तो सबसे पहले आपको बता दें कि इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो बैक पेपर हैं कुछ एडमिट कार्ड उनके जारी कर दिए गए हैं, लेकिन ये जो एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं वो 2023-24 के एग्ज़ाम के लिए जारी किए गए हैं, बैक पेपर और एक्स स्टूडेंट के लिए भी। ठीक है, दूसरी चीज़ यहाँ पर कैंपस के स्टूडेंट्स के लिए भी ये बैक पेपर के लिए और रेगुलर पेपर के लिए जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। बात जो आपके बैक की है, जो रिज़ल्ट आए हुए थे इसके पहले, और अगर आपने देखा कि उसमें आपका बैक लगा है, तो सबसे पहले बैक स्टूडेंट वाले में ध्यान से समझिएगा क्या करना है आपको। यहाँ पर देखिए पहली वाली लिंक पे लिखा है click for back form annual examination 2023-24। तो अगर Annual एग्जामिनेशन यानी कि आपकी परीक्षाएँ वार्षिक के आधार पर हो रही हैं, यानी वार्षिक Annual एग्जामिनेशन हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, दूसरी चीज़ यहाँ पे क्लिक करते ही आपको अपना क्या करना है, फॉर्म फिल कर देना है। कुछ डिटेल यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा, इस डिटेल को आपको सीधा से यहाँ पे फिल कर देना है। कोर्स है आपका, roll number, date of birth और इंटर कैप्चा पे आप जब अंदर जो है इंटर कैप्चा डालने के बाद सबमिट करेंगे तो आपके सामने आपकी डिटेल आ जाएगी। तो वहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है किस पेपर में आपका जो है कि बैक लगा था। ठीक है, दूसरी चीज़ ये जो बच्चों के लिए है, मैंने बताया Annual एग्जामिनेशन जिनके होने हैं उनके लिए है, तो ये चीज़ ज़रूर आप लोग ध्यान दीजिएगा कि ये सभी के लिए नहीं है। ठीक है, ये जो है वो सभी के लिए नहीं है। इससे पहले अब इसके नीचे आप लोग देखेंगे कि सबसे पहले हम लोग बात करें तो अगर यहाँ पे आप ऑनलाइन कर देते हैं फॉर्म और किसी कारणवश से आप वहाँ से लेफ्ट हो जाते हैं, तो फिर से इस वाली लिंक पे जो है कि डाउन लॉगिन करके अपना प्रिंट आउट जो आपने बैक फॉर्म भरा है, क्योंकि उसकी आपको फ़ीस भी देनी पड़ेगी, तो उस अप्लीकेशन का जो प्रिंट आउट है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरी चीज़ समझिए, यहाँ पर अभी जो है कि ऑड सेमेस्टर के लिए ये बैक फॉर्म के लिए है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू जिनका एडमिशन हुआ है BA BSc Bcom के स्टूडेंट के लिए, अगर उनमें से ऑड सेमेस्टर अगर आपका मान लीजिए फर्स्ट सेमेस्टर था, ठीक है, थर्ड सेमेस्टर था, फिफ्थ सेमेस्टर था, रिज़ल्ट इनका आया है और उसमें बैक पेपर लगा है, तो और आप आठ सेमेस्टर से हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू आपका एडमिशन हुआ है, तो आप यहाँ पर ये फॉर्म फिल कर सकते हैं और यहाँ से अपनी प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हैं अगर वहाँ से किसी रीज़न से आप लेफ्ट हो जाते हैं तो। ठीक है, तो ये बैक एग्जामिनेशन के लिए आपके लिए न्यू एजुकेशन के स्टूडेंट्स के लिए था, जो जिनका NEP के थ्रू एडमिशन हुआ था उनके लिए था। दूसरी चीज़ यहाँ पर एडमिशन फॉर्म ये भी ऑड सेमेस्टर के लिए ही है, लेकिन इसमें NEP नहीं दिया गया है, जिनका सिर्फ सेमेस्टर वाइज हो रहा है और ऑड सेमेस्टर से हैं उनके लिए यहाँ पर ये फॉर्म है 2023-24 के एग्जामिनेशन के लिए। यानी कि अगर आपका, ध्यान से बात समझ लीजिए, अगर आपका जो है कि मान लीजिए अपने थर्ड सेम में जो है कि आपका बैक लगा हुआ है, ठीक है, और अभी आपके जो फिफ्थ सेम के यानी कि फाइव सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन है वो 2024 में होने वाले हैं, तो आप ये वाला फॉर्म जो है फिल करेंगे ताकि आपका इस एग्ज़ाम के साथ इसमें जिस पेपर में आपका बैक लगा हुआ है इसका एग्ज़ामिनेशन भी हो सके और उसका रिज़ल्ट भी समय से जारी कर दिया जाए। सो ये सारी चीज़ें आपके लिए हैं, तो ध्यान से समझिएगा। ये जो है फिर से जारी किया गया है क्योंकि बहुत सारे बच्चों का जो है बैक लगा था, ठीक है। तो आप लोगों का भी अगर किसी भी स्टूडेंट का है तो आप जो है कि अगर Annual एग्जामिनेशन हुए थे आपके, मान लीजिए फर्स्ट ईयर में हुआ एग्जामिनेशन, फिर सेकेंड ईयर, फिर थर्ड ईयर में हुआ, तो ऐसे अगर आपका फर्स्ट ईयर में लगा है तो भी आप भर सकते हैं, सेकेंड ईयर में लगा है तो भी भर सकते हैं और थर्ड ईयर में लगा है तो भी भर सकते हैं इस फॉर्म के अकॉर्डिंग। और अगर आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू एडमिशन हुआ है और ऑड सेमेस्टर में लगा है तो यहाँ पे भरिए, ठीक है। और अगर आपका सेमेस्टर वाइज है, ऑड सेमेस्टर में लगा हुआ है यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी नहीं है, तो इस वाले फॉर्म पे क्लिक करके आपको फॉर्म फिल करना है। बातों को ध्यान से समझिएगा, वीडियो नहीं समझ में आ रहा है एक बार फिर से रिपीट करके देखिए, सारी चीज़ें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें है ही, मैं ये अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ कि कुछ मैं अपने से जोड़ के बता रहा हूँ। आपका जिस शेड्यूल्स में यानी कि जिस तरीके से ये एग्ज़ामिनेशन हो रहे हैं और जो भी इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो मैं उसी के अकॉर्डिंग बताया हूँ जो आपके कॉलेज या कैंपस के द्वारा करवाया जा रहा है। तो ये मुझ पे मत कहिएगा कि हाँ मैंने अपने से कुछ ऐड करके बताया है, आप लोगों के लिए जो नोटिस जारी हुआ है उसी को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वही आपको बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरी चीज़, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि जो है कि कई सारे मैसेज मेरे पास आए थे बैक फॉर्म के लिए कि हम अगर हम सेल्फ कर देते हैं यानी कि अपने से ही बैक फॉर्म फिल कर देते हैं तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। तो इससे आपको बता दें कि कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है अगर आप अपने से भी फिल कर सकते हैं। बस बशर्ते इतना करना है कि आपका फॉर्म ठीक से भरा होना चाहिए, यानी कि फिल फिल हो जाना चाहिए और पेमेंट भी अच्छे से हो जाना चाहिए। जब आप पेमेंट करें तो नेटवर्क में रह के करें, यानी कि जहाँ पे अच्छा नेटवर्क हो वहाँ पे ज़रूर जाएँ, वहीं से आप पेमेंट करें, ताकि कभी-कभी होता है कि नेटवर्क इशू की वजह से आपका पेमेंट भी कट जाता है यहाँ से और वहाँ पे आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल भी नहीं शो करता। तो ये मैं सजेस्ट करूँगा आप सभी लोगों को कि जहाँ पे पेमेंट करें अगर आप, तो नेटवर्क रहना चाहिए वहाँ पे, अच्छा नेटवर्क, तो आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। ठीक है, बाय the way अगर आप अपने से कर सकते हैं तो अदरवाइज़ आप कहीं भी साइबर कैफ़े से जा कर के ये फॉर्म फिल करवा सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके अपने दोस्तों के लिए जो भी स्टूडेंट्स का बैक लगा है उन तक वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।